6.8 विद्यूत पर्योग में रखी जाने वाली सावधानिया जैसा की हमने देखा कि किसी विद्यूत परिपत में और सावधानी से लगू पतन अथ्वा अती भारण के कारण आग लगने का खत्रा रहता है जरासी लापरवाही के कारण विद्युत जटके भी लग सकते हैं इसी लिए विद्युत प्रयोग के दोरान इन सावधानियों को रखना चाहिए स्विच तथा प्लक को कसा हुआ जोड़ना चाहिए उचित विद्योत रोधी परत के तार प्रयोग में लेने चाहिए खराब अथ्वा क्षतिक रस्त तार तुरंत बदल देने चाहिए आग लगने या दुरघटना होने पर परिपत का स्विच तुरंत बंद कर देना चाहिए प्रत्येक परिपत में उचित पदार्थ वा आवश्यक शम्ता वाले फ्यूसतार का उपयोग करना चाहिए सभी विद्यूत उपकर्णों के लिए भूतार अवश्य लगाना चाहिए बिजली के स्वीचों वा उपकर्णों का उपयोग गीले हाथों से ना करें कुछ अन्य आंकिक प्रश्नों के हल् प्रश्न एक किसी विद्यूत भल्ब के तन्तु में से snow.5 एंप्यर विद्यूत धारा दस मिनट तक प्रवाहित होती है विद्यूत परिपत से प्रवाहित विद्यूत आवश्य का परिमान ग्यात कीजिए इस प्रश्ण के लिए से सम्मंदित जो चित्र है जो परिपत है वो यहाँ पर हम देख सकते हैं दिया गया है विद्युद्धारा आई बराबर 0.5 एंपियर और समय t बराबर 10 मिनट मिनट को हमें सेकेंड में बदलना पड़ेगा तो इसके लिए यह हो जाएगा 60 गुणि 10 सेकेंड याने की 600 सेकेंड और अब हम जैसे की जानते हैं की विद्युतावेश q बराबर होता है i इंटू t मान रख दे तो i का मान हमारे पास है 0.5 एंपियर और t है हमारे पास 600 सेकेंड याने की q का मान हमें प्राप्थ हो जाएगा 300 कुलम तो q बराबर विद्युतावेश बराबर हमें कितना मिला 300 कुलम इस प्रकार्य प्रश्ण हल हुआ प्रश्ण 2 किसी धातू के एक मीटर लंबे तार का 20 डिग्री सेल्सियर्स पर व्यद्युत प्रतिरोध 26 ओम है यदि तार का व्यास 0.3 मिलीमीटर है तो इस ताप पर धातू की व्यद्युत प्रतिरोधकता क्या है चलिए पहले देख लेते हैं कि इस प्रश्ण में क्या-क्या दिया गया है दिया गया है तार की लंबाई एक मीटर 20 डिग्री सेंटिग्रेट पर व्यद्युत प्रतिरोध आर बराबर 26 ओम तार का व्यास डी बराबर 0.3 मिलीमीटर चुकि यह मान मिलीमीटर में दिया है तो हमें इसे मीटर में बदलना पड़ेगा तो इसके लिए इसे हमें 1000 से भाग देना पड़ेगा 0.3 बटे 1000 मिलीमीटर हुआ यह इसे और हल कर ले तो हम इसे लिख सकते हैं 0.3 गुणे 10 की घात रिंड 3 और या फिर इसे लिखा जा सकता है 3 गुणे 10 की घात रिंड 4 मिटर यदि व्यास का मान 3 गुणे 10 की घात रिंड 4 मिटर है तो त्रिज्या कितनी होगी त्रिज्या आर बराबर हो जाएगा 3 गुणे 10 की घात रिंड 4 बटे 2 याने हम इसे लिख सकते हैं 1.5 गुणे 10 की घात रिंड 4 मिटर चलिए आगे देखते हैं दिये गए तार की वैद्यूत प्रतिरोधकता हमें ग्याद करनी है तो दिये गए तार की वैद्यूत प्रतिरोधकता रो बराबर होगा प्रतिरोध गुणेत अनुपरस्थकार्ट का छेतरफल बटे तार की लंबाई तो हम सभी का मान इसमें रखते हैं उसके पहले हम अनुपरस्थकार्ट का छेतरफल का भी यहाँ पर मान रख दे पाई आर का वर्ग बटे इल चलिए प्रतिरोद कितना है 26 उम उसके बाद पाई का मान 22 बटे 7 गुनेत आर का मान 1.5 गुनेत 10 की घात रिन 4 क्योंकि आर का वर्ग है इसलिए हम इसे दो बार लेंगे 1.5 गुनेत 10 की घात रिन 4 पूरे के बटे L का मान है 1 क्योंकि एक मीटर लंबा तार है तो इस प्रकार हमें क्या मिला 26 गुनेत 22 बटे 7 गुनेत 1.5 गुनेत 10 की घात रिन 4 गुनेत 1.5 गुनेत 10 की घात रिन 4 इस समीकरन को यदि हम हल करें इसे हल करने पर हमें प्राप्त होग 1.84 गुणित 10 की घात रिंड छे ओम मीटर तो इस प्रकार दिये गये तार की व्यद्यूत प्रतिरोधकता मिल गई 1.84 गुणित 10 की घात रिंड छे ओम मीटर और यह प्रश्ण हल हुआ